असलाम अलेकुम, इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप Google Classroom में students की attendance कैसे mark कर सकते हैं तो उसके लिए आप जिस classroom में students की attendance mark करना चाहा रहे हैं आप simply उस Google Classroom को open करेंगे और open करने के बाद आपके सामने ये एक window open हो जाएगी जिसमें आपके पास stream है, classwork है, people है and grades So class, आप simply classwork के उपर click करेंगे और यहाँ पे आपके पास create का icon नजर आ रहा है So plus create के उपर upload click करेंगे So यहाँ पे आप क्या create करना चाह रहे है, assignment create करना चाह रहे है quiz assignment है, question है, material upload करना चाह रहे है So यहाँ पे मैं simply एक question create करना चाह रहा हूँ आप question पे click करेंगे question का नाम दे देंगे attendance और किस date की है 13 है April 2021 और यहां पे आप short answer आ रहा है इस question का answer क्या होना चाहिए आप simply यहां पे multiple choice पे click करेंगे और यहां पे option दे देंगे present ठीक है और यहां से आप इसके points choose कर सकते हैं 100 points आप इसको ungraded लेंगे attendance को और यहां से फिरा यह question due कब तक रहे so मैं इसको 13 April तक ही और suppose मेरा lecture 10 बे start हो रहा है मैं चाहता हूँ कि students इसकी attendance question का answer 11.30 तक submit कर दें so यह इसकी due date and time आगया 13 April 11.30 तक और इसके बाद आप यहां से topic चूज कर सकते हैं topic अगर अभी क्योंकि यह fresh new हमने classroom बनाई है यहां पर कोई topic created नहीं है आप यहां पर create topic कर सकते हैं attendance next time आपको यह नहीं करना पड़ेगा attendance topic already क्योंकि create हो जाएगा इसके बाद आप चाहते हैं कि students can see class summary so यह इसको चेक रहने देंगे otherwise आप इसको uncheck कर दें so मैं इसको यहां से uncheck कर रहा हूँ so आप होगा क्या आप यहां से simply इसको ask कर देंगे जैसी ask किया तो यह आपके google classroom के अंदर stream के उपर यह question आ जाएगा जो present होंगे वो present आ जाएगा बाकी सारे absent ठीक है currently क्योंकि इस classroom को किसी student ने join नहीं किया हुआ so यहां पर को students नजर नहीं आ रहे otherwise यहां पर students आपके सामने आ रहे होने थे कि question किन किन को display हो गया हुआ so that's it Allah Hafiz